ओम श्री गनेश आये नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है मकर राशी वालू हुजावत यार क्योंकि अब आपको भगवान श्री गनेश वर्मा लक्षमी के अश्रवास से एक जनवरी से 31 जनवरी यानि कि जनवरी 2023 के महीने में बहुत बड़ी खुशकबरी मिलने वाली हैं यू कहें कि इस महीने आपको नोटों से भरा बैग मिलेगा जादोस तो आपको बता दें भगवान श्री गनेश वर्मा लक्षमी के अश्रवास से जनवरी 2023 के महीने में बन रहे गज केशरी योग, धन लक्षमी प्राप्ति योग, महन लक्षमी योग और दो राज योग में आपके किसमत जनवरी 2023 के महीने में चमक जाएगी जादोस तो इस महीने आपको भगय का पूरा साथ मिलने वाला है, आपको बता दें, ग्रह नक्षत्री की जो इस्तिती है, वहें आपके पक्षमे साबित होने वाली है, जिससे कि जनवरी 2023 के महीने के समय, पूर्ण तहां आपके पक्षमे कहा जा सकता है, जादोस तो इस सम में में आपको भगवान श्री गनेश और मालक्षिमी के असरवास से अनेक उप्रकार के बड़े-बड़े लाब धनलाब बड़े-बड़े खुसकबरियां और बड़े-बड़े सफलताओं की आपको प्राप्ति होने वाली हैं जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जा दोस् वीडियो बहुत महत्मपूर हैं शुरू से लेकर अन्त तक इस वीडियो को आप पूरा देखें क्योंकि इस वीडियो के माद्यम से हम आपके जनवरी दोजार तेज के महीने के शंपून और शटीक रासी फल के बारे में बताने वाले हैं जा दोस्तों वीडियो का अगे श सच्चे वक्तिस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमिन सोक्स में जै श्री गनेश जै मालक्षमी अवस्चा लिखें जिससे भगवान श्री गनेश और मालक्षमी का अशिरवात आपको सीथे प्राप्त हो सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसे रहेंगे भगवान श्री जनेश और मालक्षमी के अशिरवात से ये दिन बहुती अच्छे दिन रहने वाले हैं जिससे आपके सभी दुख दर्द खत्म हो जाएंगे परिवार में धन दौलत और सुक समरद्दी बढ़ेगी जीवन साती के साथ प्रेम संबंद और भी मजबूत होंगे आप लोगों के लिए नई नोकरे मिलने के योग बन रहे हैं अचानक धन में बडुत्री होगी आर्थिक पक्ष भी काफी मजबूत होता हुआ इन दिनों दिखाई दे रहा हैं धन संबंदित मामलों में आपको बहुत जादा इन दिनों लाब मिलेगा परिस्तिती में कुछ बड़ा सु पत्ती के बड़े सोदे इन दिनों हो सकते हैं आपको बविस्य में बड़ा लाब मिलने के संकेत बन रहे हैं आप मानसिक रूप से भी खुसी इन दिनों महसूस कर सकते हैं बैंकिंग छित्र से जुड़े लोगों को कोई अच्छी खबर मिल सकती हैं आपके जीवन में आने जीवन में होने वाले बड़े बदलाव आपके लिए बेहद ही आनंद दायक रहेंगे आपको नए खुसकवरी मिलने की अब संभवने नजर आ रही हैं स्वास्त पर आपको विसे धन रखने की आवश्च रकता है साती सात वाहन भी आप बहुती सावधानी पूर्वग चलाएं आपकी अचानक अब किस्मत इन दिनों चमकने वाली हैं आप अपने जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का अंत करेंगे अचानक आपको भारी धनलाव होनी की संभावना इन दिनों नजर आ रही हैं प्रेम में पड़े जातको की बात करें तो प्रेम जीवन के लिए ये दिन बहुती अनुकूल दिखाई दे रहे हैं हाला कि कारों की अधिक्ता की चलते प्रेम जीवन में कमी जरूर रहेगी लेकिन आपके और प्रेमी के बीच तालमेल के चलते आप दोनों इस कमी को दर किनार करते हुए अपने रिष्टे को और भी मजबूती देंगे साथ साथ इन दिनों साधी से जोड़ी चर्चाएं भी आपके घर में शुरू हो सकती हैं यह समय आपके लिए बहुती सुब साबित होने वाला है परिवार और रिष्टेदारों में सामाजिक संबंद और भी मजबूत होंगे आपकी सेहत में भी सुधार आएगा आपको खोया हुआ सच्चा प्यार इन दिनों मिलने वाला है आपके रुके हुए सभी काम बहुती तेजी से इन दिनों पूरे होने लगेंगे साथी साथ इस समय आपको अपने क्रोध पर भी नियंतन रखने की आवश सकता है अन्य था बनी हुई बात भी बिगड़ सकती है जिया दोस्तों आपके जीवन में अब आपको अनेकों प्रिकार के बड़े बड़े परिवर्तन इन दिनों देखने को मिलने वाले हैं आपको अपने दैनिक जीवन में नई खुसकबरी मिलने के योग नजर आ रहे हैं आप दिन दुगनी रात चोगनी तरक्की हासिल करते हुए आगे बढ़ेंगे आपके जीवन में आने वाले सभी प्रिकार के दुखों का अब अंत होगा परिवारिक विवाद और लड़ाई जगडे से भी आपको मुक्ती मिलेगी किसी काम में किया गया प्रियास आपके ल समय आपके लिए बहुती लाबकारी साबित होने वाला है शिक्षा नौकरी और व्यपार के छेत्र में आप नए किर्तिमान इस्थापित करने में काम्याब होंगे नौकरी की तलास कर रहे लोगों को नौकरी मिल सकती है दोस्त मददगार और सहयोगी रहेंगे बिजनिस औ और ओफिस के छेत्रों में आपको बहुत सारी चिनोतियां मिल सकती हैं समाज में आपके मान सम्मान में काफी बढुत्री होगी कारे छेत्र में जोस के साथ काम करने का आपको मोका मिलेगा आए में बढुत्री होगी आपकी सभी इक्षाएं पूरी इन दिनों हो सकती हैं आ समाजी कारे में आपका मन भी इन दिनों खूब लगेगा आर्थिक छित्र में तरक्की हासिल होगी अपने कारे को आसानी से करते हुए आप समाज में इन दिनों अपनी अलग पहचान स्थापित करने में काम्याब होंगे व्यपार में आपको अधिक धनलाब होगा आपका आपको सच्चे प्यार की प्राप्ती होगी, आपकी आमंदनी में निश्चित रूप से वरद्धी होने के इन दिनों संकेत नजर आ रहे हैं, आपकी सेहत और व्यपार में उतार चड़ाव देखने को मिल सकता हैं, किसी पुरानी बात के चिंता आप कर सकते हैं, प्यार के अधिक मन लगेगा, शादी सुदा जिन्दिकी में खुसियां बनी रहेंगी, शंतान पक्ष से भी सभी परिशानियां दूर होंगी, इन दिनों आपको शंतान प्राप्ती के भी योग नजर आ रहे हैं, शंतान प्राप्ती का शुख आपको इन दिनों मिल सकता है, कुल मिल आप अपना जीवन बहतर तरीके से इन दिनों व्यतीत करने वाले हैं। बिगड हुए काम अब बनने लगेंगे। इसलिए कोई भी काम बिना डर के आप सुरू करें। आपको अवश्य ही सफल ताहसिल होगी। इन्हें आर्थिक तंगी से भी अब छुटकारा मिलेगा। आप लोगों को दुख दर्द और परेसानियों से अब छुटकारा मिलने व वाले हैं। जहां दोस्तो आपके लिए यह समय बहुती सुब समय रहने वाला है। इस समय का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए। जहां दोस्तो बगवाई श्री गनेश और मालक्षिमी का शिरवाद आपको प्राप्त हो। सच्च दिल से कमें स्कूक्स में जह श् इक स्वागत है। दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। 28 दिसंबर बुद्वार की राशी फल के बारे में। कर दोस्तो आज कर दोस्तो आज की बारे में।